हाय एवरीवन, अब हम लोग बात करने वाले हैं कि macOS के लिए Docker को किस तरीके से डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। विंडोज के लिए मैं एक ऑलरेडी video बना चुका हूं, जो सेकंड video है इस प्लेलिस्ट की। वहां पे मैंने आपको बताया कि किस तरीके से विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए आप लोग Docker को डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हो। लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट के साथ में। और macOS के लिए भी आपको तीन स्टेप्स फॉलो करने हैं। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाके Docker को डाउनलोड करना है, उसको इंस्टॉल करना है, बाद में चेक करेंगे कमांड लाइन के थ्रू कि सब कुछ प्रॉपरली इंस्टॉल हुआ है या नहीं हुआ। सो, एक न्यू टैब ओपन करो क्रोम के अंदर और यहाँ पे सिंपली लिखो डाउनलोड Docker. जो फर्स्ट लिंक आएगा वहां पे जाओ। ये Docker वाली साइट ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगी कि आप लोग कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम यूज कर रहे हो, विंडोज, मैक या लिनक्स। इसने यहाँ पे आप देख सकते हो, अपना बता दिया यहाँ पे इंटेल चिप के लिए मैक का यहाँ पे लोगो भी आ रखा है। लेकिन एक प्रॉब्लम है, मैक के अंदर टू टाइप्स की चिप आती है, एक होती है इंटेल चिप, एक होती है एप्पल चिप। तो आपको कौन सी चिप के लिए ये डाउनलोड करना है, देखो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा आपके सिस्टम के लेफ्ट टॉप कॉर्नर में, जहां पे एप्पल का लोगो मिलेगा, और यहां पे अबाउट द मैक में जाओ और यहां पे आप चेक कर पाओगे कि चिप कौन सी है आपकी, एप्पल चिप है या फिर इंटेल चिप है। मेरे सिस्टम के अंदर यहाँ पे एप्पल M2 चिप है। यहाँ पे अगर आपको M1 चिप मिले, M2 चिप मिले, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस फर्क ये पड़ता है कि एप्पल की चिप है या फिर इंटेल की चिप है। तो हमारे पास एप्पल की चिप है, सिंपली मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा और जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा मेरा डाउनलोड इंस्टॉल स्टार्ट हो जाएगा, राइट। सो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, अगर मैं यहाँ पे डाउनलोड्स के अंदर जाता हूँ तो थोड़ा सा टाइम लेगा ये, इसका वेट कर लेते हैं, उसके बाद में इसको इंस्टॉल करने वाले हैं। ऑल राइट, Docker यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। चाहे तो आप यहाँ पे जा सकते हो फाइंड इन फोल्डर, या फिर आप यहाँ से भी जा सकते हो फाइंडर से भी, जो भी आपको ठीक लगे। मैं यहाँ से जा रहा हूँ और इसके ऊपर सिंपली आपको डबल टैप करना है, डबल क्लिक करना है और बाद में आपको यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। यूजली हम लोग जैसे भी जैसा मैक के अंदर कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं वैसे ही करना, बस इसके अंदर एक दो स्टेप्स रहेंगे वो मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पे एप्लीकेशन के अंदर डालो और जैसे यहाँ पे डालोगे थोड़ी सी प्रोसेसिंग होगी, कॉपी होगी आपकी एप्लीकेशन वाली फोल्डर के अंदर Docker वाली फाइल, और उसके बाद में जस्ट आपको कुछ एग्रीमेंट्स वगैरह को एक्सेप्ट करना है एंड then हम लोग कमांड लाइन ओपन करेंगे न्यू और चेक करेंगे सब कुछ प्रॉपरली चल रहा है कि नहीं चल रहा। अच्छा ठीक है, ये हो गया। अब आप चाहो तो इसको हटा सकते हो, मिनिमाइज कर सकते हो, जैसा भी आपको ठीक लगे। और अब आप यहाँ पे लॉन्च पैड के ऊपर जाके सिंपली लिखो Docker, इस पर टैप करो, एक Docker वाली जो नया सेटअप है वो ओपन हो जाएगा। इसकी मुझे जरूरत नहीं है, इसको मैं तब तक मिनिमाइज कर देता हूँ। हाँ, यहाँ पे हम लोग ओपन करेंगे और ऑलराइट, उसके बाद भी टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे। अगर आपने पासवर्ड वगैरह लगा रखा है तो हो सकता है आपसे सिस्टम का पासवर्ड भी मांगे एक बार के लिए, but that's okay, right. So यहाँ पे हमें जो रिकमेंडेड सेटिंग है वहीं पे जाएंगे, एडवांस सेटिंग के लिए भी नहीं जाने वाले, बिकॉज अभी हम लोग बेसिक सीख रहे हैं, राइट। जब सीख रहे होते हैं पहले रिकमेंडेड के ऊपर जाएंगे, एडवांस वगैरह हम लोग बाद में आराम से चेक कर लेंगे। इसको फिनिश करेंगे, यूज पासवर्ड करेंगे और ये मैंने पासवर्ड डाल दिया एंड परफेक्ट। यहाँ पे आपसे पूछेगा कि आपका रोल क्या है, तो आप सिंपली कोई भी चूज कर सकते हो, बट जस्ट मैं रिकमेंड करूंगा लर्निंग एंड टीचिंग, बिकॉज हम लोग यहाँ पे यही चीज़ कर रहे हैं। इसके बाद में कंटेनर इमेज वगैरह आ गए हैं जो हम लोग धीरे धीरे नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर पढ़ेंगे। अब इसको मैं मिनिमाइज कर देता हूँ और उसके बाद मैं क्या करता हूँ, एक न्यू टर्मिनल ओपन करूंगा। पहले वाले को मैं क्विट करूंगा, एक फ्रेश न्यू टर्मिनल ओपन करूंगा और यहाँ पे लिखूंगा डॉकर। जैसे डॉकर लिखूंगा, राइट, तो आप यहाँ पे देख सकते हो डॉकर की सारी की सारी कमांड्स आ जाएंगी। अगर ये बोले Docker is not a command और समथिंग कुछ एरर दे, that means Docker properly install नहीं हुआ है, तो आपको फिर से सारे के सारे स्टेप्स एक बार चेक करने पड़ेंगे। डॉकर का वर्जन चेक करना है, डॉकर माइनस वी लिखो तो यहाँ पे इसका वर्जन आ गया। वर्जन यहाँ पे और लास्ट वाली वीडियो के अंदर थोड़ा सा आपको अलग मिल सकता है, बिकॉज मैक के लिए और विंडोज के लिए वर्जन अलग अलग हो सकते हैं, इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है। दैट्स ऑल. और मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि प्लीज़ आप चैनल को सपोर्ट करो, थोड़ा सा लाइक करके, सब्सक्राइब करके, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके। इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, बट मेरा इससे थोड़ा सा बेनिफिट हो सकता है। और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thank you everyone, thank you so much.